Hello students, welcome to your own YouTube channel, Learn English with Pradeep, I am Pradeep Kuchwaha. Students, preposition for men's or medium, साधन या माध्यम के लिए preposition का प्रयोग, आज का हमारा टॉपिक यही है. साधन या माध्यम के लिए हम लोग किस प्रकार के prepositions का प्रयोग करते हैं? अक्सर हम लोग जो बोलते हैं, अक्सर हमारे prepositions की problem आती है, कि कहां पर किस का प्रयोग करें, कहां पर with का प्रयोग करें, कहां पर without का प्रयोग करें, कहां पर in का प्रयोग करें, कहां पर into का प्रयोग करें, कहां पर from का प्रयोग करें, कहां पर within का प्रयोग करें, अक्सर य जैसे किसी कार को करने के लिए हम भिन भिन साधनों का प्रियोग करते हैं और उनके इंग्रेजी बनाने के लिए भिन भिन प्रिपोजिशन का भी प्रियोग करते हैं अताहा जो नीचे दिये गए कुछ उदारण है उनको ध्यान से पढ़ना है और आपको समझना है कुछ उसके मैंने लाश्ट में नियम भी बता रखे हैं with example and rule भी उसमें मिलेंगे आपको सबको आपको practice करते रहना है बोलते रहना है और हो सके तो copy menu down करते चलिए इसे आगे आपको revision करने में काम देगा तो जैसे हमारा पहला topic है with और without with means say without means बीना यев गएर इन दोनों का परयोग कैसे होना है समझेगा जैसे पहला sentence है I man walk with his feet a man walks with his feet मनुष अपने पैरों से चलता है a man walks with his feet मनुष अपने पैरों से चलता है यहाँ प्या है साधन क्या है इसलिए हमने यहाँ पर with का परयोग कर दिया है सकता है यह हो गया without with means say without means बिना या बगैर तो man walk with his feet एक आदमी अपने pair से चलता है और a man cannot walk without feet एक आदमी बिना pair के नहीं चल सकता है with means say और without means बिना या बगैर clear हो रहा ना चलो था नीशे देख लेते हैं यदि किसी कार को करने के लिए किसी instrument निर्जीव साधन का प्रयोग हो रहा हो तब उसके लिए हम लोग with और बिना या बगैर के लिए without का प्रयोग करते हैं जैसे हाथों से पैरों से आखों से कानों से चूरे से चाकों से बंदोग से कलम से चसमे के बिना आखों के बिना कलम के बिना चाकों के बिना आधी इन सब के लिए हम लोग with या within का प्रयोग करते हैं यहाँ पर say होगा वहाँ प्रवित जहां पर बगायर होगा वहाँ पर हम लोग without का प्रयोग करते हैं। इसे आज का अगला निया हम समझते हैं, अगला निया हमारा है by और by का प्रयोग। एक by means होता है say द्वारा अधिकार प्रकट करने के लिए, पैजी वाइस में हम लोग उसको एजेंट से पूरो यूज करते हैं पैजी वाइस में इसा एजेंट से पूरो यूज करते हैं जो हमारा एजेंट है जो सब्जेट को हम लोग अबजेक्टिव रूप में रख देते हैं उसके पहले हम लोग बाई का प्रयोग करते हैं जैसे लिखा हुआ है ताज महल वास बिल्ट बाई शाह जहां तो यहाँ पर शाह जहां क्या है एजेंट हो गये है ताज महल वास बिल्ट बाई शाह जहां ताज महल शाह जहां के द्वारा बनाया गया यहाँ पर दिखे बाई हमने बाई मिस से या द्वारा ताज महल शाह जहां के द्वारा यहाँ पर बाई मिस क्या हो गया बाई मिस हो गया द्वारा इसे एक और सेंटेस ले लिजे बाई मिस यहाँ पर बाई मिस यहाँ पर से भी हो सकता है और द्वारा भी हो सकता है यह किसी वाग को किसी व्यत्ती या कभी कभी निर्जीव डोर या एजन्ट से कराया जाए तब उससे पूर बाई का प्रयोग करना होता है जैसे अध्यापक के द्वारा, डॉक्टर के द्वारा, भगवान के द्वारा, हवा के द्वारा, पानी के द्वारा, ऐसे जगह स्थितियातित पर भी वहां हम लोग किसका प्रयोग करते हैं, विध का प्रयोग करते हैं, बाई का प्रयोग करते हैं, बाई का प्रयोग करते है जैसे एक हो देख लिजे बाई का दूसरा प्रयोग है बाई मीस से होता है यातायात या संसाधन के साधन के लिए हम लोग मीन साफ ट्रांसपोर्ट या कम्यूनिकेशन के लिए इससे पूरो हम लोग बाई का प्रयोग करते हैं जैसे लिखा हुआ है एरोपलेन के द्वारा संचार माध्यम क्या है एरोपलेन है तो उसके पहले हम लोग बाई का प्रयोग करते हैं जैसे एरोपलेन के पहले अर्थात आपको डोर के पहले या फिर आपको एजेंट के पहले बाई का प्रयोग करना होता है या फिर आप चाह तो ट्रांस्पोर्टेशन वाले चीजों के लिए या फिर कम्यूनिकेशन या संचार माध्यम के लिए आतायात के लिए हम लोग बाई का प्रियोग करते हैं जैसे मैंने पत्र कोरियर के द्वारा भेजा ठीक ना इस तरह से आपको बनाना होता चलो कुछ इसके इस कंडिशन जान लेते हैं इसका कंडिशन क्या है